नमस्कार दोस्तों, साहित्यिक कहानियों के इस चैनल Kahaniyaan Zindagi Ki पर मैं शैली नारायण प्रस्तुत करती हूँ श्री नरेन्द्र कोहली जी द्वारा रचित उपन्यास वसुदेव का तेरहवां अध्याय। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप सबसे अनुरोध है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हो या अब तक ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए सुनते हैं। वसुदेव अपने अंधेरे कक्ष के एकांत में बैठे थे। कक्ष के कपाट बंद थे। दीपक जलाने के लिए आया सेवक भी तीन बार कपाट खटखटाकर लौट चुका था। वसुदेव कुछ निश्चय नहीं कर पा रहे थे कि उन्हें क्या करना चाहिए। मन था कि अंधकार के उस सागर में खोकर रोना ही नहीं, डूब कर अपना अस्तित्व खो देना चाहता था, और मस्तिष्क था कि रोने भी नहीं देता था। विचारों के झंझावात न सोने देते थे, न रोने देते थे। देवकी चाहती थी कि यथाशीघ्र उनके सात पुत्र जन्म ले लें, ताकि आठवां आकर कंस का वध करे। कितनी अबोध है देवकी, नहीं जानती कि जैसे आज एक की हत्या देखी है, वैसे ही छह और हत्याएं देखनी पड़ेंगी, और कंस को प्रकटतः अपनी मित्रता का विश्वास दिलाए रखना होगा। ना उसका विरोध करना होगा, ना तिरस्कार। आक्रोश के विष को अपने हृदय में कहीं बहुत गहरे छिपाकर रखना होगा। देख सकेगी देवकी, पी पाएगी अपने अश्रुओं को, कर सकेगी कंस के प्रति बहन का सा स्नेह प्रदर्शन, मुस्कुराकर कंसा से गले मिल पाएगी। वसुदेव के लिए तो यह सब असंभव था, असहनीय, अकल्पनीय। तो क्या करे, मुक्ति के लिए कुछ तो करना होगा। कब तक इस प्रकार सूली पर टंगे रहेंगे? उनका मन जैसे कक्ष की दीवारों से टक्करें मार मार कर कहता था कि अपनी संतान को नहीं बचा सकते तो स्वयं अपने आप को तो मार ही सकते हैं। क्यों जीवित रहना चाहते हैं? क्यों इस प्रकार के जीवन से जोंक के समान चिपके बैठे हैं? अपने आप को मारकर कम से कम अपनी होने वाली संतानों को इस प्रकार के राक्षसी वध से तो बचा ही सकते हैं। हाँ, और कोई मार्ग नहीं था, कोई विकल्प नहीं बचा था उनके लिए।
वसुदेव पलंग से उठ खड़े हुए। हाँ, अब अपने सम्मान को बचाने का यही एक सम्मानजनक मार्ग बचा था। अपने इस कक्ष के अंधकार में ही कंठ में रस्सी का फंदा डालकर छत की किसी कड़ी से झूल जाएँ। वे जीवित रहकर अपनी इन आँखों से न देवकी का सामना कर पाएँगे, न देवक का, न अपनी रानियों का, न अपने प्रहरियों, सैनिकों और दास दासियों का। एकांत में भी कंस का सामना नहीं कर पाएँगे। राजसभा में जाकर खड़े होने की तो बात ही क्या। अपने उस कक्ष में उन्हें कोई रस्सी नहीं मिली। वे अपने किसी सेवक को पुकार कर कह सकते थे कि वह उन्हें एक रस्सी ला दे, किंतु उसके लिए कपाट खोलने होंगे। कपाट खुलते ही सारे घर में समाचार फैल जाएगा। रस्सी तो आ जाएगी, किंतु उसके साथ ही सारे परिजन भी आ जाएँगे। तो क्या वे उन सबको बैठाकर उनके सामने छत की कड़ी से झूलेंगे? कोई उन्हें ऐसा करने भी देगा? और अगले ही क्षण उनका मन ही उनसे पूछ रहा था, क्षत्रिय का धर्म युद्ध था या आत्महत्या? वे कापुरुषों के समान आत्महत्या की बात सोच ही क्यों रहे थे? ईश्वर ने उन्हें यह जीवन इसलिए तो नहीं दिया था कि संघर्ष के क्षणों में वे अपनी छत की कड़ी से लटक कर इसे समाप्त कर दें। यह जीवन उनका अपना था क्या? किसका है यह जीवन? किसकी संपत्ति है? कौन है स्वामी इस जीवन का? किसकी धरोहर है यह? धरोहर है यह विधाता की। इसे ईश्वर की इच्छा के अनुसार व्यय या व्यतीत न कर छत की कड़ी से लटक कर समाप्त कर देने का उन्हें क्या अधिकार है? और यह कैसा क्षत्रियत्व है, कैसा क्षत्रिय धर्म है उनका कि कंस उनके पुत्रों का वध कर रहा है और वे अपने कक्ष को बंद कर अंधकार में अपनी छत की कड़ी से झूल जाना चाहते हैं। संघर्ष की इस घड़ी में असमय ही यह अनार्य आचरण वाला, नरक और अपकीर्ति देने वाला यह मोह शूरसेन के पुत्र के मन में कहाँ से उत्पन्न हो गया? अकस्मात ही उनकी बुद्धि जैसे कुछ और ही हो गई थी। एक ज्वाला सी धधकी। बुद्धि उस हवन कुंड में आहुति के समान समर्पित हुई, समिधा के समान प्रज्वलित हुई और जाज्वल्यमान आत्मा के रूप में परिणत होकर प्रकट हुई। उनके मन में बैठा कोई ज्योतिर्पुंज कह रहा था, इस कठिन समय में क्लीवता को प्राप्त मत हो वसुदेव, यह तुम्हारे योग्य नहीं है।
शत्रुओं को तपाने वाले, ओ परंतप, हृदय की इस क्षुद्र दुर्बलता को त्याग कर उठ। क्षत्रिय के लिए धर्म युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्याणकारी कर्तव्य नहीं है। अपने धर्म को देख, तू भयभीत होने के लिए नहीं बना है। स्वतः प्राप्त उन्मुक्त स्वर्ग द्वार रूपी ऐसा युद्ध जिस क्षत्रिय का आलिंगन करे, वह सौभाग्यशाली है। अपने मन को मत देख, अपने धर्म को देख। यदि तू अपने इस धर्म युद्ध से विमुख होगा तो स्वधर्म और सुकीर्ति को खोकर पाप और सहस्त्राब्दी व्यापी अपकीर्ति को प्राप्त होगा। अनार्य, स्वाभिमानी पुरुष के लिए अपकीर्ति मृत्यु से भी अधिक क्षयी है। तुम्हारे बंधु बांधव तुम्हें किस रूप में स्मरण करेंगे? एक कापुरुष, कायर और क्लीव के रूप में। शूरसेन का पुत्र होकर भी कायर, कापुरुष और क्लीव। देवकी से विवाह के पश्चात उन्होंने कहा था कि मथुरा के यादवों में साहस नहीं है, क्षत्रियत्व समाप्त हो गया है। तो वे किस क्षत्रियत्व का उदाहरण प्रस्तुत कर रहे हैं? उनकी ऐसी कायरतापूर्ण मृत्यु क्या दे जाएगी देवकी को? अपने परिवार को, वृष्णियों को, यादवों को, क्षत्रियों को और मानवता को। वे अर्थी में सजाकर अपना शव कंस को उपहार के रूप में दे जाना चाहते हैं क्या? राक्षसों को प्रसन्न करना चाहते हैं? नहीं, इससे तो कहीं अच्छा है कि वे कंस का वध करने का प्रयत्न करें। सफल हो गए तो मुक्ति ही मुक्ति है, ना हुए तो उनकी आत्महत्या की इच्छा पूरी हो जाएगी। कोई उन्हें कायर और क्लीव तो नहीं कहेगा। वे अनंत काल तक अपयश की काली चादर से नहीं ढके जाएंगे। वे वीर क्षत्रियों के आदर्श होंगे, मानवता के प्रकाश स्तंभ। उन्होंने देवकी से कहा था कि जब तक क्षत्रिय का हाथ ही न कट जाए वह अपना शस्त्र नहीं छोड़ता। और क्या कर रहे हैं वे? आज उन्हें कहना है कि जब तक क्षत्रिय का सिर ही न कट जाए वह न शस्त्र छोड़ता है न युद्ध का उत्साह। तो वे कंस का वध करेंगे? वध कर पाए न कर पाए, उसके वध का प्रयत्न करेंगे। मात्र प्रयत्न नहीं, संकल्प, अभियान, यह उनके जीवन का लक्ष्य होगा।
प्रत्यक्ष प्रहार नहीं कर सकते तो छद्म युद्ध करेंगे। उनके वक्ष में से खड्ग आर पार न कर पाए तो उसकी पीठ में से पार करेंगे। परिणाम तो एक ही है, होगी तो हो कायरता ही, किंतु जो राक्षस उनको उनकी असमर्थता में बांधकर उनके नवजात बच्चे की हत्या कर रहा है, जो उस अबोध शिशु जिसकी आँखें भी नहीं खुली हैं की हत्या कर रहा है, उसका प्रत्यक्ष सामना ही क्यों आवश्यक है? युद्ध के नियम तो दोनों पक्षों के लिए हैं। यदि एक पक्ष उसको तोड़ देता है तो दूसरे के लिए उसकी क्या अनिवार्यता है? क्यों आवश्यक है कि वे स्वयं को मर्यादा और नियमों में बांधे रखें? नियम केवल निर्बल पक्ष के लिए है, केवल असमर्थ के लिए। उन्होंने उठकर अपने कक्ष के कपाट खोल दिए। कपाट बंद क्यों कर रखे थे? देवकी ने पूछा। दीपक भी प्रज्वलित नहीं होने दिया, अंधकार में ही बैठे रहे, धृतदेवा ने कहा। ध्यान कर रहा था, वसुदेव ने पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कहा। यह कोई ध्यान करने का समय है? जाने किस काम का समय है, पर मेरे भीतर युद्ध चल रहा था। युद्ध तो हम सबके मन में भी चल रहा है, किंतु कोई इस प्रकार कक्ष के कपाट बंद कर तो नहीं बैठ जाता, देवकी ने कुछ रोष के साथ कहा। मन के कपाट बंद करने से तो अच्छा है कि कक्ष के कपाट बंद कर लिए जाएँ, वसुदेव बोले। युद्ध किन में चल रहा था? कर्तव्य अकर्तव्य में? नहीं, एक क्लीव और एक क्षत्रिय में। तो विजयी कौन रहा? धृतदेवा का स्वर भय में भीगा हुआ था। मैं कंस से भेंट करने जा रहा हूँ। इस समय उन दोनों के नेत्र आश्चर्य से फटे जा रहे थे। जाने वसुदेव के मन में क्या था। राजप्रासाद के मुख्य द्वार पर प्रहरियों ने वसुदेव को रोका। वसुदेव के लिए यह अनपेक्षित भी नहीं था। तुम्हारा काम मुझे रोकना नहीं, महाराज को मेरे आने की सूचना देना और मुझे स्वागताध्यक्ष तक पहुंचाना है, वसुदेव पूर्ण आत्मविश्वास से बोले। स्वागताध्यक्ष का दायित्व है कि जब तक महाराज मुझे बुलाए नहीं तब तक मेरा स्वागत सत्कार करें। हम जानते हैं आर्य कि आप ठीक कह रहे हैं, किंतु आप असमय आए हैं, द्वार रक्षकों का नायक बोला। इस समय शायद महाराज किसी से भी मिलने को इच्छुक ना हो।
तुम उसकी चिंता मत करो। धर्माधिकारी को प्रायः असमय ही आना पड़ता है। वसुदेव बोले, धर्म और न्याय के प्रश्न किसी की प्रतीक्षा नहीं करते, यह महाराज भी जानते हैं। नायक थोड़ी देर मौन रहा, फिर किसी निश्चय पर पहुँचता हुआ बोला, आइए आर्य। नायक उन्हें उनके चिर परिचित स्वागत कक्ष में ले आया, किंतु वहाँ इस समय एक मागध अधिकारी बैठा हुआ था। उसने एक विचित्र दृष्टि से वसुदेव को देखा और बैठे बैठे ही बोला, क्या मैं आर्य धर्माधिकारी से पूछ सकता हूँ कि आपको महाराज से इस समय क्या काम है? क्या मैं स्वागताध्यक्ष से पूछ सकता हूँ कि वे धर्माधिकारी के सम्मान में उठकर खड़े क्यों नहीं हुए? वसुदेव कुछ कठोर स्वर में बोले, यह स्वागत की क्या मागध पद्धति है कि अपने उच्चाधिकारियों के सम्मान में खड़ा भी नहीं हुआ जाए और उनका अभिवादन भी न किया जाए? स्वागताध्यक्ष उठकर खड़ा तो हो गया, किंतु कुछ बोला नहीं। मेरी दूसरी जिज्ञासा यह है कि क्या स्वागताध्यक्ष यह जानते हैं कि धर्माधिकारी उनको इसी आरोप पर तत्काल निलंबित ही नहीं, कार्यमुक्त भी कर सकते हैं? क्या स्वागताध्यक्ष यह जानते हैं कि मेरे पास बल प्रयोग का भी अधिकार है? वसुदेव ने खड्ग अपने हाथ में ले लिया और कदाचित स्वागताध्यक्ष यह नहीं जानते कि धर्माधिकारी क्षत्रिय है, उनका कार्य शास्त्र संबंधी है। किंतु दंडाधिकारी भी होने के नाते वे शस्त्रों के प्रयोग से अनभिज्ञ नहीं हैं और उनका शस्त्राभ्यास स्वागताध्यक्ष से उच्च कोटि का है। वसुदेव का स्वर बदल गया। वैसे तुमसे निपटने के लिए शस्त्र की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मैं तुम्हें किसी मृत पशु के समान तुम्हारी टांग से पकड़कर घसीटता हुआ ले जाकर राजप्रासाद के बाहर पटक कर आ सकता हूँ। स्वागताध्यक्ष अब तक अपनी ठसक भूल चुका था। बोला, मेरी भूल इतनी बड़ी तो नहीं है आर्य धर्माधिकारी? तो छोटी भी नहीं है, वसुदेव बोले। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि धर्माधिकारी धर्म संबंधी प्रश्नों की चर्चा महाराज से करते हैं, राजप्रासाद के स्वागताध्यक्ष से नहीं। आर्य मुझे क्षमा करें, वह बोला। आइए मैं आपको महाराज के कक्ष में ले चलता हूँ। स्वागताध्यक्ष आगे आगे चल पड़ा। वसुदेव ने नहीं देखा था कि किसी ने कंस को उनके आने की सूचना भिजवाई हो, किंतु कंस को सूचना थी और वह उनके स्वागत के लिए प्रस्तुत था। आइए आर्य धर्माधिकारी, कंस ने खड़े होकर एक मंच की ओर संकेत किया। विराजिए।
आप जानते थे महाराज कि मैं आने वाला हूँ? वसुदेव मंच पर बैठ गए। कंस हंसा, अब छोड़ो मित्र यह नाटक, कहो कैसे हो? जो कुछ हुआ है उसके पश्चात कैसा हो सकता हूँ? देवकी ने डांटा होगा। वह पुनः हंसा, पत्नियों का तो धर्म ही है पतियों को डांटना। वह आकर उनके सम्मुख बैठ गया। किंतु उसमें चिंता की क्या बात है? तुम्हारी और भी तो रानियां हैं। एक रूठी रहे तो भी जीवन दूभर तो नहीं हो जाएगा। वसुदेव उसके साथ हंस नहीं सके। बोले, बात केवल देवकी की ही तो नहीं है, कीर्तिमान मेरा भी पुत्र था। कौन कीर्तिमान? मेरा वह पुत्र जिसकी तुमने हत्या की है। अच्छा, तो उसका नामकरण भी हो चुका था। कंस ने अट्टहास किया। उसने अपने नामकरण संस्कार पर अपने मातुल को तो बुलाया ही नहीं। वसुदेव देख रहे थे कि कंस ना तो अपने कृत्य पर लज्जित था, ना उसे किसी प्रकार का अपराध बोध था, ना वह क्षमा मांगेगा, न शोक प्रकट करेगा। वह उनके पीड़ित, आहत, अपमानित मन की भावनाओं को समझ सहानुभूति जताना तो दूर, उनकी भावनाओं का उपहास कर रहा था। वह उस हत्या के पश्चात और भी क्रूर हो गया लगता था। हत्या के पश्चात मनुष्य कर्म से ही नहीं, मन से भी हत्यारा हो जाता है। और यह तो मनुष्य था ही नहीं, पूर्ण राक्षस था। वह वसुदेव के भावी पुत्रों को मारने से पहले वसुदेव के तेज और स्वाभिमान को कुचल डालना चाहता था। शायद वह सोचता था कि वह इस प्रकार वसुदेव के मन को बाध्य कर देगा कि वे अपनी बद्ध स्थिति को बिना किसी प्रतिरोध और प्रतिक्रिया के स्वीकार कर लें। मान लें कि यह एक तथ्य है, यह सब होकर ही रहेगा। उनके पुत्रों की हत्या कंस के हाथों होगी और उसके लिए किसी विद्रोह की आवश्यकता नहीं है। हमने उसके लिए नाम सोचा था, कीर्तिमान। वसुदेव बोले, वह अपने मातुल को निमंत्रित करने ही तो आया था, जब तुमने उसके प्राण ले लिए। मैंने प्राण ले लिए? कंस हंसा। मैंने तो उसकी नासिका और अधरों के आकार प्रकार को देखने के लिए उन पर अपनी हथेली मात्र फिराई थी। सहसा कंस की मुद्रा बदल गई। यह सब नाटक नौटंकी छोड़ो वसुदेव। मैंने बहुत पहले यह स्पष्ट कर दिया था कि हमारी मित्रता का आधार यही संधि है कि मैं अपने प्राणों के लिए संकट बनने की संभावना वाले सारे जीवों को नष्ट कर दूंगा। अब यदि संयोग से वे तुम्हारे पुत्र हैं तो कंस उनको अनदेखा कर अपने प्राणों को तो संकट में नहीं डाल सकता।
मैंने जो कुछ किया और जो कुछ करूँगा, वह आत्मरक्षा है। शत्रु अथवा संभावित शत्रु को नष्ट कर देना क्षत्रियों की नीति है। तुम मूढ़ों के समान बार बार एक ही चर्चा क्यों चलाते हो? इस बार वसुदेव की भी मुद्रा बदल गई। महाराज, आपका यह धर्माधिकारी आपसे इसी विषय में कुछ सैद्धांतिक चर्चा करना चाहता है। कंस ने जैसे बलात् स्वयं को संयत किया। क्या कहना चाहते हो धर्माधिकारी? महाराज, आपका सिद्धांत है कि इसके पहले कि शत्रु अथवा संभावित शत्रु हम पर आक्रमण करे, हमें उनका नाश कर देना चाहिए। वसुदेव बोले, यह क्षत्रियों की नीति है, उनका धर्म है। आर्य धर्माधिकारी अब मेरी बात ठीक ठीक समझ रहे हैं। यह धर्म है, अतः यह हमारा विधान हो गया। हाँ, यह हमारा विधान हो गया, कंस ने कहा। आप चाहें तो इसकी घोषणा भी कर सकते हैं। प्रजा को समझाने के लिए हमें कुछ उदाहरण भी देने पड़ते हैं, वसुदेव बोले। मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है। महाराज कंस को उनके भविष्यवक्ता ने बताया है कि उनके प्राणों को उनकी बहन देवकी के आठवें गर्भ की संतान से प्राणों का भय है। इसलिए महाराज कंस को अधिकार है कि वे देवकी के प्रत्येक नवजात शिशु का तत्काल वध कर दें। उसके लिए महाराज को किसी प्रकार भी न तो अधार्मिक कहा जा सकता है, न अन्यायी। वे धर्म पर चलने वाले प्रजावत्सल राजा ही माने जाएँगे। कंस समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वसुदेव करना या कहना क्या चाहते हैं। वह उनको आश्चर्य से देख रहा था और मुस्कुराता जा रहा था। देवकी तथा उनके पति की ओर से यदि महाराज के इस कार्य में किसी प्रकार की बाधा उपस्थित करने का प्रयत्न किया जाए तो महाराज को अधिकार होगा कि वे शासकीय कार्य में बाधा उत्पन्न करने के अपराध में दंडित करें। वसुदेव ने कंस की ओर देखा। कंस को विश्वास होता जा रहा था कि पुत्र की मृत्यु के आघात को वसुदेव झेल नहीं पाए हैं। इसीलिए वे उसके सम्मुख इस प्रकार के नियम और उदाहरणों के प्रस्ताव रख रहे हैं। हम एक दूसरा उदाहरण भी ले सकते हैं महाराज। वह क्या है? इसी मथुरा नगरी में एक दंपति रहते हैं। उनका नाम वसुदेव और देवकी है। उनको किसी भविष्यवक्ता ने तो नहीं कहा है, किंतु स्वयं महाराज कंस ने कहा है कि वे जन्म होने पर देवकी की प्रत्येक संतान का वध कर देंगे। इस प्रकार महाराज कंस, वसुदेव और देवकी की प्रत्येक संतान के शत्रु हैं। अतः इस विधान के अनुसार वसुदेव को अधिकार ही नहीं, उनका धर्म है कि वे अकस्मात ही कंस ने बिना कुछ कहे ताली बजाई। कक्ष में माधव सैनिकों के कई गुल्म बाढ़ के पानी के समान घुस आए। शस्त्रधारी सैनिकों से कक्ष भर गया। वे अपने शस्त्र ताने आक्रमण की मुद्रा में कंस और वसुदेव के मध्य दीवार के समान सन्नद्ध खड़े थे। घेर लो, कंस ने कहा। आर्य धर्माधिकारी को अपने नियंत्रण में लो, उनके वस्त्रों को खंगालो, जो भी शस्त्र मिले छीन लो। वसुदेव समझ रहे थे कि कंस इस स्थिति के लिए पहले से ही तैयार था। अब सामना वसुदेव और कंस में नहीं था। विभिन्न आयुधों से सज्जित पूरी वाहिनी से भिड़ जाना समझदारी नहीं थी। संभव है कि कक्ष के बाहर एकाधिक वाहिनी कंस के आदेश की प्रतीक्षा में खड़ी हो। वे असहाय थे, आक्रमण या आत्महत्या दोनों के लिए ही अवकाश नहीं था। मागध सैनिकों के नायक ने उनका खड्ग अपने अधिकार में कर लिया था। यह क्या है? नायक ने पूछा। वसुदेव ने नायक के प्रश्न का उत्तर नहीं दिया। उन्होंने कंस की ओर देखा। हम विधान की एक धारा पर चर्चा कर रहे थे महाराज। मैं उसी संदर्भ में आपको एक उदाहरण दे रहा था। तो बीच में इतने सैनिक क्यों आ गए? संभावित आक्रमण की आशंका वसुदेव, कंस बोला, तुम्हारे पास शस्त्र नहीं होना चाहिए। मैंने महाराज पर आक्रमण नहीं किया है, वसुदेव बोले, और प्रत्येक क्षत्रिय धर्म की रक्षा के लिए अपने पास शस्त्र रखता ही है। वैसे महाराज कंस के धर्माधिकारी को शस्त्र धारण करने का राजकीय अधिकार भी है। है, किंतु आवश्यक नहीं है कि वह शस्त्र उस समय भी धर्माधिकारी के पास हो जब वे महाराज से विधान संबंधी चर्चा कर रहे हों। यदि महाराज को मुझ पर इतना ही संदेह है तो आप मुझे मृत्यु दंड दें। देवकी की आठवीं संतान के जन्म के पूर्व तुम्हें मृत्यु दंड देने की मेरी कोई योजना नहीं है। कंस हंस रहा था। और यदि मैं आत्महत्या कर लूं तो? कंस के लिए यह सर्वथा अनपेक्षित था। वह थोड़ी देर के लिए जैसे स्तब्ध खड़ा रह गया। फिर बोला, मथुरा में लोग महाराज की आज्ञा से मृत्यु को प्राप्त होते हैं। यमराज को भी यह अधिकार नहीं है कि वह कंस के राज्य में अपनी इच्छा से किसी को यमपाश में बांध कर ले जाएं। कंस के गुप्तचर उसकी आंखों के समान हैं, उनसे कुछ भी गोपनीय नहीं है। तुम्हें मालूम होना चाहिए कंस कि शासक की दृष्टि प्रजा के मन को नहीं देख सकती।
वैसे तो मैं तुम्हें आत्महत्या करने नहीं दूँगा वसुदेव, कंस ने कहा। किंतु यदि तुम किसी प्रकार ऐसा दुष्कृत्य करने में सफल भी हो गए तो तुम्हें एक वचन देता हूँ कि मैं तुम्हारे प्रत्येक परिजन को तुम्हारी चिता पर तुम्हारे शव के साथ ही दग्ध करूँगा। उसने सैनिकों की ओर देखा। ले जाओ इसे। आर्य धर्माधिकारी को उनके प्रासाद तक छोड़ाओ। राजा और धर्माधिकारी की धर्म संबंधी चर्चा यहीं समाप्त होती है। वसुदेव घर पहुँचा दिए गए। क्या हुआ? देवकी ने पूछा। कंस के सैनिक मुझे ससम्मान घर छोड़ गए हैं। इसका क्या अर्थ? भयभीत है वह, बहुत डरता है। अपनी आधी सेना वहीं बुला रखी थी। वसुदेव बोले, किंतु एक बात बहुत स्पष्ट है देवकी, हमारी संतान को तो अपने सामर्थ्य भर वह जीवित नहीं छोड़ेगा। हम दोनों को वह ना तो अपनी आँखों से दूर होने देगा, ना आत्महत्या करने देगा। किंतु किंतु क्या? मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हारी सारी सपत्नियों को मथुरा से बाहर भेज देना चाहिए। उन्हें भी कोई संकट है क्या? संकट तो है ही, वसुदेव बोले। उसने कहा है कि यदि मैंने आत्महत्या कर ली तो वह मेरे सारे कुटुंबियों को बांधकर मेरी चिता पर मेरे साथ ही जीवित जला देगा। एक चिंता मुझे और भी है। देवकी ने उनकी ओर देखा। तुम्हारी किसी बहन की गोद में यदि कोई संतान आ गई तो वह दुष्ट यह कहकर भी उसकी हत्या कर सकता है कि वह तुम्हारी ही संतान है। तुमने उसे अपनी बहन के हवाले कर दिया है। वह जाने देगा उन्हें। देवकी का स्वर अवसादपूर्ण था। वे यह भी तो नहीं कह सकती कि वे अपने मायके जा रही हैं। ना सही मायका, वे किसी भी बहाने से एक एक कर अपने बच्चों के साथ किसी भी संबंधी के पास जा सकती हैं। और कुछ नहीं तो तीर्थाटन के ही बहाने मथुरा छोड़ सकती हैं। एक बात मेरे मन में भी आई है, देवकी ने कहा। क्या राजा कुंती भोज के घर वर्षों के पश्चात पुत्र जन्म हुआ है? वहाँ यज्ञ और उत्सव हो रहे होंगे। सारे सगे संबंधी एकत्रित होंगे। बहन कुंती भी कदाचित वहाँ आए। क्या ऐसे महान उत्सव में हमें सम्मिलित नहीं होना चाहिए?
ठीक कहती हो तुम, कुंती भोज पिताजी के फुफेरे भाई हैं, वे उनके घनिष्ठ मित्र भी रहे हैं। ऐसा न होता तो उनकी संतानहीनता से पीड़ित होकर अपनी पुत्री उन्हें क्यों गोद दे देते? पर यह दुष्ट कंस जाने देगा क्या हमें? मैं जानती हूँ, नहीं जाने देगा, देवकी ने कहा। किंतु आप उनसे कहें, हमें सपरिवार राजा कुंती भोज के इस महोत्सव में सम्मिलित होना है। हम दोनों को तो वह नहीं जाने देगा, किंतु मेरा मन कहता है कि इस बहाने से मेरी सारी बहनें अपने बच्चों के साथ एक ही बार में मथुरा से बाहर निकल जाएंगी। आगे फिर वे अपनी सुविधा और अवसर के अनुसार अज्ञात स्थानों को चली जाएं। तुम ठीक कहती हो, वसुदेव कुछ सोचते हुए बोले, हमें चूकना नहीं चाहिए।